Hello students, welcome back to Sachin math classes. जैसा कि हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है Descrete Mathematics बेटा, बहुत सारी यूनिवर्सिटी में ये बीएससी में भी मैथ है बेटा, सेम मैथ है बिल्कुल, कोई डिफरेंस नहीं है। कुछ यूनिवर्सिटी में फिफ्टी परसेंट यूनिवर्सिटी में बीएससी में आता है, फिफ्टीन परसेंट में डायरेक्ट एमएससी में आता है। तो डरने की चीज़ नहीं है, दोनों में सेम सिलेबस रहता है, सेम मैथ रहता है, बस यूनिवर्सिटी डिफरेंट रहती है, तो कुछ में एमएससी में दे देता है, कुछ में बीएससी में दे देता है। ठीक है बेटा, नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, नीचे जाके आपको पूरे नोट्स मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे जितने भी मैंने मैथ अप्रोक्सीमेट मैंने बारह तेरह मैथ कंप्लीट करा दिए एमएससी के, सारे मैथों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके आप देख सकते हो। ठीक है बेटा, टॉपिक क्या है आज का, Meet Semi Lattice क्या होता है। पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, देखो थोड़ा उसके ऊपर चलते हैं कि पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था ज्वाइन Semi Lattice क्या होता है। ठीक है बेटा, आज पढ़ेंगे कि Meet Semi Lattice क्या होता है। तो मैंने पिछले ही लेक्चर में आपको बताया था बेटा, देखो आपको यहाँ थोड़ा समझाता हूँ कि मैंने क्या पढ़ाया था आपको, बहुत जरूरी है क्योंकि उसी से रिलेटेड टॉपिक है हमारा बिल्कुल। पिछले लेक्चर में हमने हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था, आप सभी को याद है, पोसेट क्या होता है ये पढ़ा था बेटा। इस लेक्चर से लिंक है इसलिए पढ़ा रहा हूँ। पोसेट से फिर हमने ऐसे डायग्राम सीखा, ठीक है बेटा। ऐसे डायग्राम के बाद हमने क्या सीखा, मैक्सिमल और मिनिमल। उसके बाद हमने क्या सीखा बेटा, मिनिमम और मैक्सिमम एलिमेंट। उसके बाद हमने क्या सीखा बेटा, अपर बाउंड, लोअर बाउंड। उसके बाद सीखा क्या सीखा, जीएलबी, एलयूबी सीखा बेटा। अब इसके बाद हम क्या सीख रहे हैं, join slash meet semi lattice सीख रहे हैं बेटा। ये एक दूसरे से लिंक होते हुए यहां तक हम पहुंच गए। इसके बाद हम पढ़ेंगे लैटिक्स, क्योंकि इन सब से क्या बनेगा, लैटिक्स। तो बेटा ये एक पूरा चार्ट बनता हुआ आ रहा है और मैं एक एक लेक्चर इसके ऊपर लेता हुआ चल रहा हूं, आप सभी को पता है। यहां से पढ़ाना शुरू किया था और हम यहां तक आ चुके हैं। इसके बाद बस ये जैसे लेक्चर कंप्लीट हुआ मैं बोल दूंगा दिस इज कॉल्ड लैटिक्स। तो बहुत जरूरी है, मैंने आपको पढ़ाया था लोअर बाउंड एलबी और यूबी बेटा, लोअर बाउंड, और यहां पढ़ाया था अपर बाउंड, पढ़ाया था बताओ सभी को। फिर उसके बाद पढ़ाया जीएलबी, जो लोअर बाउंड में जो एलिमेंट है हमारे, मान लो लोअर बाउंड में टू और थ्री आया था, इसका हमें जीएलबी निकालना था। तो जीएलबी मतलब उस लोअर बाउंड में सबसे बड़ा एलिमेंट, तो सबसे बड़ा टू और थ्री में से कौन सा होगा बेटा, थ्री, तो उसका क्या हो जाता था, थ्री हो जाता था। उसी प्रकार हम अपर बाउंड में क्या एलयूबी सीखा था। अपर बाउंड में मान लो फाइव और सिक्स थे एलिमेंट, तो वहां हमें अपर बाउंड में कौन सा निकालना है, लिस्ट एलिमेंट, तो फाइव और सिक्स में लिस्ट कौन सा है, फाइव। तो ये हमने अपर बाउंड और लोअर बाउंड सीखा था बेटा इस प्रकार से। अब एक डायग्राम, यहाँ पे हमने दो डायग्राम लिए हुए हैं, दोबारा से सीखेंगे कि अभी हम कैसे बोलेंगे कि मीट और Semi Lattice, Meet Semi Lattice कैसे होगा। बेटा दो चीज पढ़ाई थी हमने पिछले लेक्चर में आपको, एलयूबी और जीएलबी।
मैंने आपको समझाया था, याद होगा। देखो पिछले लेक्चर के ऊपर दोबारा लेके चलता हूं आपको बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसलिए बार बार पिछले लेक्चर से कनेक्ट कर रहा हूं कि आपको कहीं डाउट पैदा ना हो। तो पिछले लेक्चर में हमने सीखा था ज्वाइन Semi Lattice बेटा, सेम एग्जांपल इसमें लेंगे, ज्वाइन ज्वाइन और Meet Semi Lattice बेटा, ठीक है, ये अपना लिख लेना। तो ज्वाइन कैसे बना था बेटा, जब हम एल यू बी निकाल रहे थे। मीट कब बनेगा, जब हम जी एल बी निकालेंगे। तो मतलब आज का लेक्चर हमारा किस पे है, जी एल बी पे है, ठीक है। जब हम यहाँ पे ऐसे डायग्राम बना रहे थे तो आपको याद होगा हमारा एक सेट रहता था one two three four five six dash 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 जितना भी चलता रहता था, हम उसे सब सेट लेते थे एस वन, उसमें हमने ले लिया था वन टू एलिमेंट ले लिया था। फिर हम मान लो कोई दूसरा सबसेट बना लेते थे जिससे भी हमें ऐसे डायग्राम टू थ्री फोर, एक और सबसेट बना लिया था हमने मान लो थ्री फोर फाइव सिक्स। इसमें हम कितने भी एलिमेंट ले सकते थे, ये एलिमेंट ना दो भी ले सकते थे, तीन भी ले सकते थे, चार भी ले सकते थे, सारे भी ले सकते थे। बट यहां जब हमारी लैटिस की बात आएगी बेटा, लैटिस में ऐसा नहीं है। लैटिस में हम ओनली दो ही एलिमेंट ले सकते हैं। क्या है, दो ही एलिमेंट लेंगे, तीन का भी नहीं लेंगे, चार का भी नहीं लेंगे, पांच का भी नहीं लेंगे। हम ओनली किसका लेंगे बेटा, दो का लेंगे सेट। मैंने पिछले लेक्चर में भी ये चीज आपको बताई थी। जब दो ही एलिमेंट हम यहां पे ले रहे हैं बेटा तो फिर कंडीशन थोड़ा चेंज होगा। अब आपने, हम पहले क्या था वन और टू निकल ले लेते थे, मान लो सबसेट वन से लेके सिक्स तक का, हम इससे ही हम चेक कर लेते जीएलबी निकाल लेते थे, लोअर बाउंड निकालते थे, फिर उसका जीएलबी निकाल लेते थे। बट यहां ऐसा नहीं है, हमें हर पेयर का जीएलबी निकालना है। क्या है, हर पेयर का जीएलबी निकालना है यहाँ पे, हर पेयर का। और हर पेयर का अगर जीएलबी एग्जिस्ट कर रहा है तो वो हो जाएगा हमारा Meet Semi Lattice, अगर नहीं किया तो वो नहीं होगा, जैसे पिछले में किया था। अब एक क्वेश्चन की हेल्प से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे बेटा। यहाँ पे डेफिनेशन आप पढ़ लेना, आपके सामने डिस्प्ले पे शो हो रखा है, ठीक है। इनके सिंबल है बेटा, ये इस प्रकार से वही दिया हुआ है। In a poset if meet exist for every pair of element, देखो every pair of element then poset is called meet semilattice. अगर हर पेयर के एलिमेंट के लिए हमारा पोसेट में एग्जिस्ट कर रहा है, पोसेट एग्जिस्ट कर रहा है, तो हमारा वो क्या हो जाएगा बेटा, Meet Semi Lattice हो जाएगा। आप सभी को पता है ये सिंबल वगैरह बेटा, ये सब कुछ आपको देख सकते हो, यहाँ पे आपके सामने शो हो रहा है। डायग्राम पे चलते हैं बेटा, अभी देखो ये इसको रफ कर लेते हैं बेटा पूरा, ठीक है। पहले क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर चलेंगे हम, फिर क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर आएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू बहुत अच्छा क्वेश्चन है समझने के लिए पहले, फिर वन के ऊपर आएंगे। वन क्योंकि बिल्कुल सिंपल सा है।
सबसे पहले इस टेबल को क्या बोलते हैं बेटा, जी एल बी टेबल बोलते हैं, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। तो जी एल बी कहाँ से आया था बेटा, एल बी आएगा तभी तो जी एल बी आएगा, मानते हो ना इस चीज को। तो एल बी यहां में निकालना है। सबसे पहले हमने टेबल बना लिया, ए बी सी यहाँ एलिमेंट लिख लिए, ए बी सी डी यहाँ एलिमेंट लिख लिए, जो इसमें डायग्राम में थे हमारे चार लिख लिया बेटा। देखो आप ऐसे डायग्राम का आपको मैं थोड़ा बहुत यहाँ बताता हूँ। ये हमारा ए था, ये बी था बेटा, ठीक है। इसको हम क्या क्या लिख सकते हैं बेटा, ए ए लिख सकते हैं, खुद का एक सेल्फ लूप होता है, फिर ए बी लिख सकते हैं और बी बी का भी एक सेल्फ लूप लिख सकते हैं। अब क्वेश्चन कुछ लोग गधे क्या करेंगे, ए से ए लिखेंगे और बी से ए भी लिख देंगे, बी बी भी लिख देंगे और ए से बी भी लिख देंगे। बेटा तुम लोगों ने पढ़ा नहीं, ये हम ऐसे नहीं लिख सकते क्योंकि हम ऊपर जा सकते हैं। इसमें कंडीशन क्या है बेटा हमारी, हम ऊपर चढ़ सकते हैं, ऐसे नीचे नहीं आ सकते। हमें ऊपर चढ़ते हुए जाना है, नीचे नहीं आना। मतलब पहले एग्जाम में बीस नंबर आए तो दूसरा में बाईस आना है, अट्ठारह नहीं लेके आना है, यहाँ ये कंडीशन है, ठीक है बेटा, समझ में आया। तो इसको हम ये लिख सकते हैं ओनली, ये नहीं लिख सकते, ठीक है। चलो अभी करते हैं ए और ए के बीच में हम पहले लोअर बाउंड निकाल रहे हैं बेटा, याद रखना क्या निकाल रहे हैं, लोअर बाउंड निकाल रहे हैं ए और ए के बीच में। बेटा एक बार थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं। ए और ए के बीच में बेटा, ए और ए एक सेल्फ लूप है खुद, तो ए और ए के बीच में क्या रिलेशन होगा, ए ही होगा। सेल्फ लूप है, सेल्फ लूप में हमारा खुद का ही रिलेशन होता है, याद रखना। अब आता है रिलेशन ए और बी के बीच में बेटा। अब देखो ए ये हो गया, बी ये हो गया, ए और बी का लोअर बाउंड, लोअर मतलब नीचे बेटा, याद रखना। ए और बी के लोअर में कौन है, ए और बी के लोअर में कौन है, कोई दिख रहा है आपको, कुछ नहीं है। बट बी और ए के बीच में कोई रिलेशन है तो इसके लोअर बाउंड में ए तो जरूर होगा, क्योंकि आपस में एक सेल्फ लूप भी तो होता है ना बेटा, वो दोनों के बीच में एक रिलेशन भी है, तो ए तो इसके एक लोअर बाउंड में होगा ही होगा। अगर किसी के लोअर बाउंड में एक ही एलिमेंट है तो वही इसका जीएलबी भी होगा, याद रखना। जो एलिमेंट सिंगल है वो लोअर बाउंड भी होगा, लोअर बाउंड है तो लोअर बाउंड होगा, और उसका जीएलबी भी क्या होगा, वो सिंगल एलिमेंट ही होगा। आपको पढ़ाया हुआ है मैंने ऑलरेडी, तो ए ही हो गया। अब आता है ए और सी के बीच में रिलेशन बेटा, रफ करते रहते हैं, सीखते रहते हैं। ए ये है, सी ये है बेटा। ए और सी में रिलेशन देखो सेम, लोअर बाउंड चेक करना मतलब नीचे चेक करना है, अपर होता तो वो अपर बाउंड क्या हो जाता, डी हो जाता। हमें क्या करना है, लोअर बाउंड। तो ए और सी के, ए के नीचे कुछ है नहीं है, बट सी और ए और सी में क्या है, लोअर ए है, तो ए हमारा क्या हो जाएगा इसका लोअर बाउंड, और सिंगल एलिमेंट हो तो बेटा वो भी यहीं आ जाएगा। सिमिलरली ए और डी के बीच में चेक करेंगे, इसके लोअर बाउंड में क्या आएगा बेटा, कुछ दिख रहा है आपको, बन दोनों के बीच में ही रिलेशन ए, तो सेम हमारा ए भी आ जाएगा यहाँ पे। बेटा लोअर अपर बाउंड का आपने रिलेशन सीखा तो पूरा मैथ क्लियर है Descrete Mathematics, वरना मैंने पूरा चार्ट बनाया था ना आपका, ये कहीं काम आने वाला नहीं है आपको। अब बी और ए, बेटा बी और ए का मतलब उल्टा चलना नहीं होता, ए और बी ही पूछ रहा है वो। ए और बी के बीच में मैंने अभी रिलेशन बताया आपको ए, अब बी और बी के बीच में मैंने सेल्फ लूप बताया ओनली आप। अब यहाँ पे थोड़ा समझो चीज को, अब बी और बी के बीच में रिलेशन क्या होगा, ठीक है बेटा, बी और बी के बीच में कल बी और बी का लोअर बाउंड, अब बी के लोअर बाउंड में ए तो है भाई, तो बी तो खुद भी एक सेल्फ लूप है तो बी भी होगा, और ए हमारा क्या है, एक इसके नीचे है ऑलरेडी, बी के नीचे देखना है ना हमें, तो ए ए है हमारा लोअर बाउंड में, तो ए आएगा या, क्योंकि ए से हम बी जा सकते हैं बेटा, जा सकते हैं, और बी हमारा खुद का एक सेल्फ लूप है इसलिए वो भी रहेगा। अब इसमें से क्या देखना है, ग्रेटेस्ट, इनमें से ग्रेटेस्ट ए और बी में बड़ा कौन सा है, ऊपर कौन सा है, बी है, तो बी क्या आ जाएगा इसका ग्रेटेस्ट एलिमेंट। अब इसको थोड़ा रफ करके अगली अगली चीज पे चलते हैं हम लोग। अब बी और सी के बीच में रिलेशन देखो, बी और सी के, इन दोनों के लोअर बाउंड में कौन है बेटा, सिंपल सी बात है, ए है हमारा, क्या है, ए है, और कोई आपस में इन दोनों का आपस में बीच में कोई रिलेशन नहीं है, तो बी भी नहीं होगा और सी भी नहीं होगा। ठीक है, तो ओनली क्या आएगा बेटा हमारा, ए आएगा। जब सिंगल एलिमेंट है तो वही हमारा क्या हो जाएगा, जीएलबी। अब बी और डी के बीच में रिलेशन देखो बेटा, बी और डी, इसके लोअर बाउंड में क्या होगा, ए होगा, और लोअर बाउंड में बी भी होगा, और इनमें ग्रेटेस्ट कौन सा है, बी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, बी। अब चलते हैं सी, सी और ए के बीच में रिलेशन देखो, सी और ए थोड़ी देर पहले ही पढ़ाया था, ए होगा और कोई एलिमेंट होगा नहीं तो ए आ गया। सी और बी के बीच में एलिमेंट देखो, सी और बी के बीच में ए है, सिंपल सी बात है, और कुछ होगा नहीं तो ए ही हो गया। अब सी और सी के बीच में देखो, सी और सी के बीच में क्या है, ए है और सी है, तो इसमें ग्रेटेस्ट कौन सा है, सी है, तो यहाँ पे सी आ जाएगा। अब सी और डी के बीच में देखो, सी और डी के बीच में लोअर बाउंड में क्या है, ए है और सी है, ए और सी में बड़ा कौन सा है, सी है, तो बेटा सी आ जाएगा। सिमिलरली हमने डी का निकाला यहाँ पे। अब सारे एलिमेंट एग्जिस्ट हो गए बेटा, सबका जीएलबी निकल गया। अरे सबका जीएलबी निकल गया तो वो क्या कहलाएगा, Meet semi lattice. अब मान लो एक परसेंट नहीं निकलता, एक एलिमेंट मान लो डी का ही नहीं निकलता, तो बेटा ये Meet semi lattice नहीं होता। अब यहाँ सबका एग्जिस्ट कर गया तो वो क्या कहलाएगा हमारा, Meet semi lattice. ठीक है बेटा, अब क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर आते हैं हम, यहाँ और मजेदार इसको सीखने की कोशिश करते हैं बेटा, थोड़ा रफ करके इसको हम शुरू करते हैं। ठीक है बेटा, अब क्वेश्चन नंबर वन ट्राई कर लेते हैं। अब ए और ए के बीच में बेटा मैंने बताया था ए ही होगा हमारा, क्योंकि ए के नीचे और कुछ भी नहीं, सेल्फ लूप है, इसलिए ए लोअर बाउंड हो जाएगा, तो इसका जीएलबी निकालेंगे तो ए ही होगा, क्योंकि सिंगल एलिमेंट का सिंगल ही होता है। ठीक है, ये याद रखना। अब ए और बी के बीच में बेटा ये ए है, ये बी है, इसका लोअर बाउंड क्या होगा, ए और बी का लोअर बाउंड क्या होगा बेटा, ए ही होगा, मानते हो, और ए की एलिमेंट है तो वही क्या हो जाएगा, इसके जीएलबी हो जाएगा। अब ए और सी के बीच में बेटा देखो, ये है सी और ये है ए, इसका लोअर बाउंड क्या होगा ए और सी का बेटा, ए ही होगा लोअर बाउंड, बिल्कुल सी सिंपल सी बात है। ठीक है बेटा, तो ये ए ही हो जाएगा। ए और डी का लोअर बाउंड चेक करेंगे तो लोअर बाउंड में क्या है बेटा, ए ही आएगा, सिंपल सी बात है, इससे नीचे कुछ है ही नहीं तो ए ही आ गया। अब बी और ए में देखो, बी और ए, वन सेकेंड बेटा, बी और ए में आप देख रहे होंगे तो आपको नजर आ रहा होगा, एक सेकेंड बेटा, बी और ए, बी और ए में देख रहे हो तो ए ही है बेटा हमारा। बी और बी में क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन अराइज होता है और बच्चों को डाउट भी पैदा होगा। बी और ए, ये बी है, ये ए, बी एक सेल्फ लूप है और बी भी आएगा पक्का, और ए भी हमारा आएगा क्योंकि ए इसके डाउन में है, बी और ए के बीच में रिलेशन बी है हमारा। तो इनमें क्या है, ग्रेटेस्ट वैल्यू कौन सी है, ग्रेटेस्ट कौन सी है बेटा, बी, तो बी आ गया। अब बी और सी के बीच में निकालोगे बेटा तो हमारा लोअर बाउंड में तो क्या आएगा, बी और ए आएगा, क्योंकि सी के लोअर बाउंड में क्या है, ए है, और इन दोनों के बीच में रिलेशन है, तो इन दोनों के लोअर बाउंड बी, सी और बी का लोअर बाउंड क्या होगा, बी होगा। तो बी और ए में बड़ा कौन सा है, बी है, तो बी आ गया। अब अगला बी और सी के बीच में चेक करो, बी और सी का चेक कर लिया, बी और डी के बीच में, बी और डी, इनका लोअर बाउंड क्या होगा बेटा, ए होगा, बिल्कुल सिंपल सी बात है। और डी और बी का लोअर बाउंड क्या होगा, बी होगा, दोनों में से बड़ा कौन सा है, बी। तो बेटा इसी प्रकार सबके लोअर बाउंड चेक करोगे, सबके एग्जिस्ट कर रहे हैं यहाँ पे, दिख रहा होगा, क्योंकि लोअर बाउंड है। मैं ज्यादा कुछ पढ़ाऊंगा तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मैं पंद्रह लेक्चर्स लैटिक्स के ऊपर इसके ऊपर कंटिन्यूस कराता रहा हूँ। तो इसको बोलेंगे सेमी Meet semi Lattice, क्योंकि एग्जिस्ट कर रहे हैं। अब अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। अब यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन लिया हुआ है मैंने, ये डायग्राम है आपके सामने जो बना हुआ है, ठीक है बेटा। वही ए बी सी डी लिख लिया, ए बी सी डी लिख लिया। अभी देखो ए ए के बीच में तो ए हो गया बेटा, मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। ए और बी के बीच में देखो, ए और बी का, ए और बी का लोअर बाउंड क्या होगा, लोअर बाउंड क्या होगा, इसके नीचे कोई एलिमेंट दिख रहा है, नहीं दिख रहा। अब बोल, आपका क्वेश्चन आ रहा है जो सर थोड़ी देर पहले से तो आप लिख रहे थे ए और बी, इसके एक ए ए खुद का कर दे रहे थे। अरे दोस्त अभी यहाँ पे इसके नीचे तो कुछ नहीं है और इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन भी नहीं है। अगर दोनों के बीच रिलेशन होता तो मैं इन दोनों का लोअर बाउंड ऐसे था, ऐसे होता ए और बी, तो दोनों का लोअर बाउंड निकाल के ए लोअर बाउंड में डाल देता था। लेकिन यहाँ हमारा हमारा पता है हमेशा ऐसे लाइन ऐसे डायग्राम में नहीं होता है, तो इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन भी पैदा नहीं हो रहा कि अगर ये ऊपर ऐसे होता ए और बी तो मैं लिख देता ए लोअर बाउंड में, लेकिन इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है बेटा, कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, तो इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। तो यहाँ को क्या हो जाएगा, कैंसिल हो गया केस कि हमारा ये एलिमेंट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, इसका कोई लोअर बाउंड ही नहीं है। जब लोअर बाउंड नहीं है तो जीएलबी भी नहीं होगा, और जीएलबी नहीं है तो ये हमारा Meet semi Lattice भी नहीं है। समझ में आया बेटा, ये हमारा क्या है, Meet semi Lattice भी नहीं है। एक ही एग्जिस्ट नहीं किया तो आप यहीं से ही आप क्वेश्चन को आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, आप यहीं लिख दो कोई एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा हमारा। याद रखना बेटा इस चीज को हमेशा। अब बेटा यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए और देता हूँ, ठीक है बेटा। और हाँ, अभी यहाँ पे आपको मैं कुछ और चीजें बता देता हूँ जो कि आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो अभी हमने क्या पढ़ा बेटा, ज्वाइन पढ़ा था पिछले लेक्चर में, join me join semi lattice, और आज पढ़ा हमने Meet Semi Lattice. अब आपका क्वेश्चन आता है सर लैटिक्स क्या होता है, आएगा ना बेटा अगले लेक्चर में पढ़ के आने के लिए बोल रहा हूँ बेटा। कोई ऐसे डायग्राम है, हमने मान ले पहला ही एग्जाम्पल पढ़ा था, ए, ये बी था, ये सी था और ये डी था, याद आया? अभी ये वाला दिखा देता हूँ आपको। ये एग्जाम्पल मैंने पहले लेक्चर में भी पढ़ाया, वहाँ मीट भी एग्जिस्ट कर रहा था। देखो दोबारा से चलते हैं, कोई बात नहीं, आपको दो मिनट होल्ड करो, भागने की कोशिश मत करना। मैंने यहाँ पे इसमें ये सेम एग्जाम्पल यहाँ पे भी लिया था, इसका मैंने ज्वाइन भी एग्जिस्ट किया था। अभी इसका ज्वाइन भी एग्जिस्ट हो रहा है और मीट भी एग्जिस्ट हो रहा है बेटा, ठीक है। दोनों डायग्राम मैंने मीट भी सिखाया, ज्वाइन, दोनों चीजें एग्जिस्ट कर रही है, उस चीज से बनता है लैटिक्स। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएं उस चीज को बोलते हैं लैटिक्स। डायग्राम में जो ज्वाइन भी हमारा एग्जिस्ट कर गया, मीट भी एग्जिस्ट कर गया, तो उस चीज को हम बोलेंगे लैटिक्स। समझ में आ गया बेटा? अगले लेक्चर में यही सीखेंगे कि लैटिक्स क्या होता है। उस उधर हम ज्वाइन भी निकाल के दिखाएंगे, मीट भी निकाल के दिखाएंगे। तो ये सेम एग्जांपल्स मैं दोबारा वहां पे कराऊंगा, वहां पे कि दोनों का ज्वाइन और मीट एग्जिस्ट कर गया, उस चीज को हम बोलते हैं लैटिक्स। आया बेटा समझ में? तो यही एग्जाम्पल हम दोबारा से करेंगे, कुछ नए एग्जाम्पल्स मैं आपके लिए लेके आऊंगा। देखो आपको दिखा देते हैं, ये हमारा रहेगा एग्जिस्ट। जब दोनों चीजें एग्जिस्ट कर जाएं, least upper bound, greatest upper bound, GLB LUB, और देखो सेम ये हमारे दोनों की चीजें, ये हमारे दोनों टेबल निकालेंगे अगले लेक्चर में हम। समझ में आया बेटा? वो दोनों अगर सारी चीजें एग्जिस्ट कर गई तो हमारा वो क्या कहलाएगा, लैटिक्स। समझ में आया बेटा? अगला क्वेश्चन देखो, सेम हमारा इस प्रकार से, ये हमारा एग्जिस्ट नहीं करेगा तो ये लैटिक्स नहीं कहलाएगा। तो यही इस प्रकार से हमारे सारे क्वेश्चन रहेंगे आपके सामने, ठीक है। ये सब अब नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, और एंजॉय करते रहिए बेटा। बहुत सारे मैथ मैंने एमएससी के कंप्लीट करा दिए हैं, जाके आप वहां से उनको देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आपके सामने। एंजॉय करते रहिए, मजे करते रहिए। Thank you.